आज मैं बच्चों के लिए बहुत ही मज़ेदार पराठी की रेसिपी लेके आई हूँ जो बनेगा शकरकंद और बदाम से जो कि उनको अच्छा लगेगा थाने में यमी भी लगेगा और सबसे खास बाद यह बढ़ाने में बहुत आसान है तो मेरे रेसिपी अगर पसंद आ नए आया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आकन को जरूर हिट कर दें ताकि आपको मेरे वीडियो के लेटस नोटिफिकेशन मिलते रहें आप और हम यो भी जोड़े रहें तो चलिए जन्दी से देख लेते हैं शकरकंद और बादाम का ये मज़ेदार पराठ शकरकंद बादाम पराठा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 200 ग्राम शकरकंद ले लिया है इसको मैंने 1 सीटी आने तक उबाल लिया है फिर इसको मैंने छील के ऐसे कट में लिया है इसको हम ग्रेट करके यूज करेंगे यहां पर मैंने कुछ बादाम ले लिए हैं जिसको मैंने दो घंटे गरम पनी में भिगो के इसकी स्किन को पीद कर लिया है थोड़ा सा गुड ले लिया है जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है आप चाहे तो इसकी जगा चीनी भी डाल सकते हैं शकरगंद को अब मैं ग्रेट करना स्टार्ट करूंगी महीन वाले ग्रेटर से हम इसको ग्रेट करेंगे अब इसी ग्रेट करें होई शकरगंद में हम उसी ग्रेटर से जो महीन वाना है उसी से यह बादाम भी इसी में ग्रेट कर लेंगे पादाम भी मैंने अच्छे से इसमें घ्रेट करके ले AwwD से हालके हातों से मिक्स करेंगे सारी चीजों को स्टफिंग बनके तयार हो गई है इसको हम जब तक हम आटा गुनेंगे तब तक हम इसको फ्रिजब रख देंगे ताकि यह लूज ना हो जाए यहां पर मैंने मिक्सिंग बॉल ले लिया है अब इसमें डाल देंगे एक कप नॉर्मल जो आटा हम अपने घर में यूज करते है को डाल देंगे एक बड़ा चम्मच कॉन फ्लोर मतलब मकई का आटा जो हता है कॉन स्टार्च काली मेर्च ग्रश करी हुई चार से पांच आधी चम्मच हरी वाली सौफ जो छोटी वाली होती है इसको मैंने हलका सा दरदरा कूट लिया है इनको पहले अच्छे से मिला लें अब एक चम्मच डाल देंगे कुकिंग ओईल आप चाहे तो इसकी जगा घी भी डाल सकते हैं हाथ को मैंने साफ पर लिया है हाथ की मदद से इस मिक्षर को पहले हम मिला लेंगे ओईल के साथ अब इसमें थोड़ा थोड़ा पाने डालके एक सेमी डोगू देंगे ना ज्यादा टाई ना ही ज्यादा लूस आटागुन के तैयार है अब हम इसे 15 मिनट के लिए ठकके रैस्ट करने देंगे 15 मिनट हो गया है अब इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही मसल लेंगे आटा लगके तैयार हो गया है इस्टफिंग फ्रेज से निकाल दी है इसको मैंने बाउल में ट्रांसफर कर दिया है तो अब जल्दी से शकरकंद बादाम के पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले शुखे आटे से हाथ को अच्छे से कोट कर लेंगे है इसमॉल पार्ट तोड़ेंगे आटे से और इसको डालेंगे और इसको थोड़ा सा मोटा बेल लेंगे इतना मोटा हमें से बेलना है अब इसमें एक चम्मच में स्टफिंग लेके भड़ देंगे बिलकुल सेंडर में रखेंगे इस तरह से बराबर बंद करेंगे इसे और इसको ऐसे मोड़ते हुए इसका एक्स्ट्रा पार्ट है वो हम निकालके रख देंगे अब इसको हलके से दबाएंगे सुखे आटे में कोट करेंगे तो सबसे पहले ऐसे फ्लैटर कर देना चाहिए जिससे कि यह बराबर फैल जाती है लोई के अंदर ऐसे फैलाकर सर्फेस पर रख देंगे और इसको हल कि इस तरह से पराठा बेल के हम तयार कर लेगे तो ब्लेट पे पर फिर हम इसको सेखेंगे यहाप मैंने नौस्टिक तबाब बेलते समय ही चढा दिया था गैस पर यह अच्छे से गरम हो गया है अब हम इस पर पराठा डालते जाएंगे बबल सुखने देंगे अच्छे स , बुरके प्लट देंगे, जब नीचे से भी शीकने देंगे, बुरके देंगे, अब धीरे-धीरे हम इसको ऐसे ही टर्न करते हुए पका लेंगे बहुत टेस्टी है ये ये हो गया है इसको एक प्लेट को तार लेंगे लीचे तयार है हमारे शकरकन बादाम के पराठे इन सर्दियों में आप अपने बच्चों को ये पराठे बना के जरूर खिलाएं उनको ये बहुत अच्छे लगेंगे और वो इसको पसंद भी करेंगे मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके भी मुझे जरूर बताएं मैं आप से शुक्रा मिलती हूँ आप से एक और नही रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाइ बाइ बाइ